Very lovely good morning to all of you students. Yesterday I sent you a video related the explanation of your lesson number 1 in EVS, living and non-living things. परसों के वीडियो में मैंने आपको भेजा था लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स नामक लेसन के दो पेजेस, पेज नंबर फाइव और पेज नंबर सिक्स एक्सप्लेन करके। उस वीडियो में बताया था मैंने लिविंग थिंग्स क्या होती हैं और उनके क्या विशेषताएं होती हैं। मैं रिमाइंड करवा दूँ, लिविंग थिंग्स ब्रीथ ले करती हैं, सांस लेती हैं। लिविंग थिंग्स को भोजन चाहिए है। लिविंग थिंग्स ग्रो करती हैं, बढ़ती हैं और लिविंग थिंग्स फील और रिस्पॉन्ड करती है एनवायरनमेंट के accordingly. Today I will explain page number six, page number seven and page number eight. आज के वीडियो में मैं बताऊंगी प्लांट किंगडम के बारे में, प्लांट वर्ल्ड के बारे में, प्लांट्स का क्या यूज़ है उसके बारे में। ओके, नाउ लिसन केयरफुली, ध्यान से सुनिए। दोज हुआ बुक्स, जिनके पास बुक्स है, बुक्स निकाल के लेसन नंबर वन का पेज नंबर सिक्स निकालिए। जिनके पास बुक्स नहीं है वो ध्यान से सुनिए और देखिए। प्लांट किंगडम, प्लांट किंगडम जो पौधों का संसार है। Plants are fixed to the ground and prepare their food from water, sunlight and carbon dioxide. Plants ground में फिक्स रहते हैं। प्लांट्स भी लिविंग थिंग्स हैं। आपको बताया है लिविंग थिंग्स मूव करते हैं, लेकिन प्लांट्स वो लिविंग थिंग्स है जो मूव नहीं करते हैं, लेकिन ये रिप्रोड्यूस होते हैं, ये सांस लेते हैं, ये ग्रो करते हैं, ये रिस्पॉन्ड करते हैं। तो प्लांट्स भी लिविंग थिंग्स हैं। तो प्लांट्स अपना फूड कैसे बनाते हैं? वाटर से, सनलाइट से और कार्बन डाइऑक्साइड से। Plants are a very important part of the living world. हमारे जो सजीव संसार है, जितने भी सजीव वस्तुएं हैं, उन सभी सजीव वस्तुओं में प्लांट्स का, पौधों का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। क्या है? Plants differ in shape, size and colour. पौधे आकार में, प्रकार में और रंग रूप में अलग-अलग तरह के होते हैं। प्लांट्स आर बिग, पौधे बड़े होते हैं, छोटे होते हैं। टॉल एंड शॉर्ट, लंबे होते हैं और बौने भी होते हैं। Now come to shapes of plants. Plants के शेप्स पर आते हैं। Plants can have different shapes. The shapes of plants can be, plants के अलग-अलग तरह के शेप्स होते हैं, साइज होते हैं। क्या होते हैं देखिए। Plants can be thick Trunk with a large crown. Large crown मतलब उसका जो सिर होता है ऊपर वाला भाग वो बहुत चौड़ा होता है और नीचे का जो उसका तना होता है वो बहुत मोटा होता है। यहाँ देखिए, ये दिख रहा है आपको, ये देखिए इसका तना मोटा है और ऊपर में ये जैसे कैसे राजा के मुकुट रहता है वैसा दिख रहा है ये। Plants can be cone shaped trees. Plants जो है वो कोन शेप में भी होते हैं। ये देखिए, ये कोन शेप्ड ट्री है। ये देखिए, जैसे ये आप अशोक का पेड़ देखते हैं, अशोक के पेड़ में ऊपर शंकुधारी, आप आइसक्रीम खाते हैं ना, आइसक्रीम में कोन होती है, वैसे ही प्लांट्स के कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनका शेप कोन टाइप में होता है। Plants can be tall slender trunk without branches. Plants, कुछ प्लांट्स ऐसे भी होते हैं जो बहुत लंबे होते हैं, सीधे होते हैं, लेकिन उनमें ब्रांचेस नहीं होती हैं, शाखाएं नहीं होती हैं। आप आम के पेड़ को, अमरूद के पेड़ को आपने देखा होगा, उन सब में शाखाएं होती हैं, लेकिन ये देखिए ये खजूर का पेड़ है, ताड़ का पेड़ हुआ, इन सब में शाखाएं नहीं होती हैं। शाखाएं मतलब डालियाँ नहीं होती हैं। Bottle shaped trunk, plants can be bottle shaped trunk. Plant जो होते हैं उन बॉटल शेप में भी होते हैं, जैसे बोतल का आकार आप देखते हैं ना, नीचे से बिल्कुल मोटा रहता है और ऊपर जाकर पतला होते जाता है। ये देखिए, ये बॉटल का शेप लग रहा है ये पेड़। And plants can be long slender fleshy stem. Plants लंबे भी होते हैं और उनका जो स्टेम होता है, तना होता है, बहुत फ्लैशी होता है। फ्लैशी उनके अंदर बहुत सॉफ्ट पार्ट बहुत ज़्यादा भरा हुआ रहता है। जैसे ये देखिए कैक्टस का पेड़ है, ये देखिए लंबा भी है और ये जो इसके ये ऊपरी कवर है इसके अंदर में है बहुत सारा सॉफ्ट इसका ये स्टेम्स रहता है, बहुत सॉफ्ट होता है। Now plants have fragrance, underline this words. बच्चे जब भी आप रीडिंग करें या बुक पढ़ें, जो भी आपको वर्ड हार्ड लगता है, आपको ये लगे कि वो वर्ड हमें प्रोनाउंसिएशन में नहीं हो पा रहा है या उसका मीनिंग आपको समझना है, उस वर्ड को अंडरलाइन करिए। प्लांट्स हैव फ्रेगरेंस, प्लांट में फ्रेगरेंस मीन्स सुगंध, यहाँ लिख लीजिए सुगंध। प्लांट्स में सुगंध होती है, महक होती है, खुशबू होती है। Flowering plants have sweet fragrance. जो प्लांट्स में, जो प्लांट्स फूल देते हैं, फूलों वाले प्लांट्स में सुगंध बहुत अच्छी होती है, भीनी भीनी खुशबू उसमें से आती है। The leaves of some plants have a peculiar fragrance. कुछ प्लांट्स के पत्तों में भी सुगंध होती है, उसमें भी खुशबू होती है। अब देखिए कौन कौन से, क्रश द लीव्स, क्रश मतलब रगड़ना, ऑफ कोरिएंडर, मिंट और basil in your palm. आप अपने हाथ पर देखिए, आप धनिया का पत्ता देखे होंगे जो आपके भोजन में, सब्जी में मम्मी इस्तेमाल करती हैं। कुछ धनिया के पत्तों को लेकर हाथ हथेली पर रखकर दोनों हाथों से रगड़िए उसे। आप मिंट मीन्स होता है पुदीना, पुदीने की चटनी बहुत अच्छी होती है, धनिया की भी चटनी आपने खाई होगी, उसका भी सुगंध बहुत अच्छा आता है। या फिर तुलसी, तुलसी हर घर में है, तो आप तुलसी के भी पत्तों को लेकर हाथ पर रगड़िए और फिर उसे सूंघिए, उसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। You will notice the strong aroma that each plant has. आप देखिएगा कि हर प्लांट का अलग-अलग एक महक होता है, खुशबू होती है। Flowers like rose, jasmine and night queen have lovely fragrance. कुछ फूलों में जैसे गुलाब के फूल हो गए, जैस्मिन चमेली का फूल हो गया, वाइट कलर में होता है ये, या फिर रात रानी, इन सब की खुशबू बहुत बहुत ही प्यारी होती है। रात रानी की खुशबू रात में जिनके घरों पर होंगे, रात रानी के पेड़ चारों तरफ फैलती होगी उसकी खुशबू। Ripe fruits, ripe means underline this word, पका हुआ, पके हुए फ्रूट्स सच एज जैसे apples, mangoes and guavas also have a strong smell. Apples सेब हो गए, मैंगोज़, अभी मैंगो का सीज़न है, बहुत यमी मीठे मीठे आम, सुनते ही आपके मुंह में पानी आ गया होगा। गुआवाज, अमरूद, इन सब, ये सब फल भी जब पक जाते हैं तो इनकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। Now the world's largest flower Rafflesia, underline this word, smells of rotten meat. Rotten means सड़ा हुआ, मीट मीन्स मांस। तो दुनिया का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? देखिए जीके से रिलेटेड एक क्वेश्चन भी आपके पास में है, आपकी जानकारी में होना चाहिए। वर्ल्ड का सबसे बड़ा फ्लावर कौन सा है? रफलेशिया। अब रफलेशिया का स्मेल कैसा है? सड़े हुए मांस की तरह है। देखिए इसका प्लस पॉइंट है, इसमें एक पॉजिटिविटी है कि बहुत बड़ा, सबसे बड़ा फ्लावर है। निगेटिविटी हो गई कि इसका जो स्मेल है वो अच्छा नहीं लगता है, सड़े हुए मांस की तरह उसका स्मेल आता है। नाउ यूजेस ऑफ प्लांट्स, पौधों का क्या इस्तेमाल है? We depend on plants for many things. हम पौधों पर बहुत सारी चीज़ों के लिए डिपेंड करते हैं, निर्भर रहते हैं। We get most of our foods from plants. हमें अपने भोजन का ज़्यादातर भाग कहाँ से मिलता है? वो प्लांट्स से मिलता है। Cereals are the seeds of some plants. Cereals अनाज कुछ पौधों के दाने होते हैं।
बीज होते हैं, जैसे वीट, राइस, ज्वार, बाजरा, millet, barley and corn are cereals. गेहूँ, चावल, ज्वार, बाजरा, मिलेट ये भी एक तरह का अनाज है, बार्ले, जौ जिसको हम बोलते हैं, ये सभी जो होते हैं ये क्या है, सीरियल से इन्हें हम अनाज बोलते हैं। Cereals are also called grains और फूड ग्रेन्स। इन्हें अनाज या अनाज के दाने भी कहा जाता है। The seeds of some plants are used as pulses. कुछ पौधों के बीज का इस्तेमाल हम दाल के रूप में भी करते हैं। दाल खाते हैं ना चावल के साथ, रोज़ आपके घर पर दाल बनती होंगी। They are rich in protein. जो दालें हैं वो प्रोटीन में बहुत ज़्यादा, उनमें प्रोटीन मिलता है। कौन कौन सी दाल खाते हैं? Can you tell some names of pulses? आपके घर पर मम्मी दाल बनाती है, पूछिएगा। अरहर की दाल होती है, उड़द की दाल होती है, मूंग दाल होती है, चना दाल होता है, मसूर दाल होता है। Okay, the leaves of spinach, the stem of sugar cane and the roots of carrot are eaten. पालक के क्या खाते हैं हम? पत्ते खाते हैं, खा सकते हैं। शुगर केन, ऊख की जो डंडी होती है, ऊख का जो डंडा होता है वो हम खाते हैं, चूसते हैं। और कैरेट मीन्स होता है गाजर। गाजर ज़मीन के अंदर होता है तो वो उसकी जड़ हो गई, तो गाजर की जड़ को भी हम खाते हैं। Fruits are rich in vitamins and minerals. Fruits जो है वो विटामिन्स और मिनरल्स में बहुत ज़्यादा इनमें पाया जाता है, फ्रूट्स में, फलों में। Mango, apple, banana and orange are some common fruits. जो common day to day use में हम जो खाते हैं फ्रूट्स में, इसमें मैंगो हो गया, एप्पल, बनाना और ऑरेंज, ये कुछ ऐसे फ्रूट्स हैं जो डे टू डे यूज़ में हम खाते हैं। स्टूडेंट्स, कुछ और फ्रूट्स के नाम आप बता सकते हैं? Tell. Mango, apple, banana and orange के अलावा गुआवा फ्रूट्स होता है, वाटरमेलन फ्रूट्स होता है, प्लम फ्रूट का नेम है, पपाया फ्रूट का नेम है, पोमीग्रेनेट फ्रूट का नेम है। और कुछ नेम्स आप याद करिए और याद करके लिखिएगा, आपको क्वेश्चन मिलेगा इससे। ओके, तो ये पेज नंबर सिक्स और सेवन मैंने एक्सप्लेन किया है। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस मैं आपको सेंड करूंगी, इन पेजेस का पिक भी सेंड करूंगी। इसके बाद इस पेज का, लेसन का एक पेज और बच गया, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको सेंड करके इसके बाद इस लेसन के हम एक्सरसाइजेस को करेंगे। So hear this video again and again, तीन से चार बार आप इस वीडियो को सुनिए, इसके रिलेटेड मैटर को देखिए। जिनके पास बुक्स हैं वो बुक्स पलट कर, बुक्स खोल कर देखिए और पढ़िए। Thank you.